कि बुलडोजर का टाइटल मिल गया है तो बहुत फख्र की बात है। बेशरम लोग समझते नहीं कि गरीबों के पेट पर लात मारने का काम किया है। इनसे सवाल करना, मैंने तुम्हें हजार रुपए के राशन के लिए वोट नहीं डाला था।
आकाश, आप ये माना जा रहा है कि BSP का मॉडर्न चेहरा है, सोशल मीडिया तक BSP को ला रहे हैं, क्या आपके जरिए BSP का चेहरा बदलने की तैयारी
जी। इट्स नॉट एन हेयरलूम, ये कोई विरासत नहीं है, ये एक जिम्मेदारी है।
है? कि आप बीजेपी की बी टीम है, ये आरोप लग रहे हैं, अगर चुनाव के बाद जरूरत पड़ी तो क्या BJP के साथ जाएंगे?
हम जाएंगे नहीं, हम इस्तेमाल करना जानते हैं और हम इस्तेमाल करेंगे।
कौन है असली आकाश आनंद?
<laughs>
ये यूपी की जनता अपना हक मांगती है।
तो लोकसभा चुनाव में इस बार मायावती नहीं, लेकिन उनके उत्तराधिकारी आकाश आनंद ने चुनाव प्रचार की शुरुआत की है और आकाश आनंद इस वक्त खुद हमारे साथ हैं। चुनाव प्रचार बिल्कुल अब, अ, पीक पकड़ चुका है और मायावती जी नहीं दिख रही हैं, तो क्या मान लिया जाए कि ये डेलिबरेट है और अब आप ही BSP का चेहरा है?
जी। नहीं, एक्चुअली मैम की कम से कम अभी फोर्टी फाइव प्लस रैलीज प्लान्ड हैं और वो हर क्षेत्र में खुद जाकर कमांड संभाल रही हैं। हम उनके लिए आप कह सकते हैं वार्म अप कर रहे थे ग्राउंड को, और आई थिंक अब जब वो गई हैं तो मैसेज जो एक हमारे वोटर्स को जिस तरीके से उन्हें पसंद है उस तरीके से बहन जी डिलीवर कर रही हैं।
हम्म। लेकिन, अ, एक चीज़ जो बार-बार आ रही है, वंशवाद का आरोप लगता रहा है और मायावती जी ये कहती रही हैं कि वो इसको तो बिल्कुल ही प्रमोट नहीं करती हैं, लेकिन अब आप उत्तराधिकारी हैं उनके और अभी हाल ही में प्रधानमंत्री ने, अ, कहा कि परिवार के लिए नहीं काम करते हैं वो, तो इस पर आप क्या कहेंगे?
हम्म। जी। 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 देखिए, हमसे पहले आ, परिवार को आगे रखने से पहले, परिवार के सदस्य को आगे रखने से पहले बहन जी ने कम से कम चार लोगों को आउट ऑफ फैमिली उनको मौका दिया था और कहीं ना कहीं वो उस, उस जिम्मेदारी को नहीं निभा पाए। कुछ समय बाद सीनियर लीडरशिप ने खुद एडवाइस किया कि आप अपने परिवार में से एज अ कस्टोडियन किसी को अगर आप आगे कर सकती हैं, तो उन्होंने फिर हमें ये जिम्मेदारी देने का काम किया। हम कस्टोडियन की तरह हैं रादर देन उत्तराधिकारी। इट्स नॉट एन हेयरलूम, ये कोई विरासत नहीं है, ये एक जिम्मेदारी है। हम इस चीज़ को वैसे ही निभाएंगे।
लेकिन आकाश, अ, बड़ा अलग सा, अलग सी छवि है आपकी, जैसे अभी आप सामने बैठकर बात कर रहे हैं और जब आप रैलियों में होते हैं बिल्कुल एंग्री यंग मैन दिखते हैं, वो अमिताभ बच्चन कहाँ से आ जाता है?
जी। जी। जी।
कौन है असली आकाश आनंद?
अभी आप मुझसे पार्टी के बारे में बात कर रहे हैं, हमारे बारे में बात कर रहे हैं।
हम्म।
हम जब रैली में होते हैं आ, सब, तो वो मुद्दे जो हम उठाते हैं, जिस जिन चीज़ के लिए BSP लड़ रही है, वो मुद्दे इतने इम्पोर्टेंट है।
बहुत नेचुरल होता है इमोशनल हो जाना उन बात को लेके। अगर कोई बच्चा पढ़ाई कर रहा है और उसके पेपर लीक हो जाए एग्ज़ाम देने के बाद, जिसके लिए वो इतने सालों से तैयारी कर रहा है, तो वो जो गुस्सा है वो मेरा अकेले का गुस्सा नहीं है। जितने भी हमारे ऑपोजिशन के लोग हैं, स्पेशली जो सरकार में बैठे हैं, उनको समझाने की कोशिश करते हैं।
लेकिन आप हमले तो सब पर करते हैं, चाहे वो सरकार में बैठे हैं, चाहे वो अपोजिशन में बैठे हैं, आपने किसी को भी नहीं छोड़ा है वहाँ से।
<laughs>
तो असल आपकी लड़ाई किसके साथ है?
हमारी लड़ाई संविधान को बचाने के लिए, हमारे लोगों के राइट्स के लिए है और कोई ऑपोजिशन से नहीं लड़ रहे हैं हम। हम अपने वोटर्स के लिए लड़ रहे हैं। हम उन्हें समझाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, मैदान में उतरे हैं कि जो सही मुद्दे हैं वो उन चीज़ों पे आप इवैल्यूएट करें। हमारे वोटर्स उन चीज़ों को ध्यान में रख के इस बारी वोट डालें।
जैसे आपके बारे में कहा जा रहा है कि आप बाहर से पढ़ाई करके आए हैं, आप सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, आप युवाओं से कनेक्ट हो रहे हैं, आपको क्या लग रहा है कि जो यहाँ के युवा हैं, खासतौर से आपके समुदाय के युवा हैं, क्या उनकी नब्ज़ आप पकड़ पा रहे हैं?
जी। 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 जी।
क्या वो आपसे सच में कनेक्ट हो रहे हैं?
ऐसे तो बाबा साहब ने भी बाहर से ही पढ़ाई करी थी, आ, पर उन्होंने लिखा जो कॉन्स्टिट्यूशन है अपने भारतीयों के लिए लिखा।
हम्म।
ऐसे ही हम भी कोशिश करते हैं कि उनकी उनसे बात करें, उनसे समझें कि क्या तकलीफ़ है और फिर वो मुद्दों को सामने लेके आए।
युवाओं के कनेक्ट होने की बात खासतौर से अभी इसलिए रेलेवेंट है क्योंकि आपके सामने भी मुकाबले में युवा नेता हैं, जैसे चंद्रशेखर आज़ाद हैं, अखिलेश यादव हैं, राहुल गांधी हैं।
जी। जहाँ तक बात है सीनियर लीडर्स की, अखिलेश यादव जी हैं और राहुल गांधी जी हैं, तो वो अपनी पॉलिटिकल पार्टी एक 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 नैरेटिव के साथ खड़े हैं। और जो अखिलेश यादव जी हैं, उनकी पार्टी जो मुद्दे लेके आई है, I think उनमें आइडियोलॉजिकली जो रिप्रेजेंटेशन देने की बात है हर समाज को, हर समाज में से जो माइनॉरिटीज़ हैं स्पेशली, I think उनके मुद्दों को वो राइटफुली मैनर में नहीं उतार पा रहे हैं।
हम्म।
रही बात राहुल गांधी जी की, कांग्रेस पार्टी 60 साल 70 साल से 60 साल से ज़्यादा बहुत बहुत राज्यों में उनकी वो रही है, सरकारें रही हैं एंड वो सेंटर में भी रहे हैं लॉन्गेस्ट टाइम। पर आज भी अगर उन्हें इतना समय लेने के बाद भी ये बताना पड़ रहा है कि हम रिजर्वेशन की बात करेंगे, हम पिछड़े समाज को रिप्रेजेंटेशन की देने की बात करेंगे, तो I think वो ऑलरेडी बहुत लेट हो चुका है।
तो आपको क्या लगता है जो वो नहीं कर पाए अब तक, वो अब आप आए हैं पॉलिटिक्स में, वो कर पाएंगे?
मैं तो वही कर रहा हूँ जो बहन जी ने पहले करके दिखाया, हम तो उसी चीज़ को वापस लेके समाज में जाके खड़े हुए हैं।
अब जब हम इतने सारे युवा पॉलिटिशियंस की बात कर रहे हैं तो एक सवाल मैं आपसे जानना चाहूँगी, आपका फेवरेट युवा पॉलिटिशियन कौन है?
जी। हमारा फेवरेट युवा पॉलिटिशियन, हाँ। आपने मान्यवर साहब को देखा होगा उनके यंगर एज डेज में, वो आइडल हैं, वो फेवरेट हैं।
हम्म। नहीं, अभी फिलहाल कोई नहीं है।
अभी से well there is nobody who is as good as Manyavar साहब एंड बहन जी is younger models.
एक सवाल जो उठा जब इंडिया अलायंस बना तो काफ़ी बातें हुई उसमें मायावती जी को लाने की, लेकिन वो उससे दूर ही रही।
जी। जी। जी।
कहाँ से इतना कॉन्फिडेंस आ रहा है अकेले जाने का?
तो कॉन्फिडेंस अपने वोटर्स के यहाँ से आता है कि अगर हम ऑपोजिशन को या दूसरी पार्टियों को साथ में लेके आएँ तो सीट निकल आती है, बट अगर वो हमसे दूर रहें तो हमारा वोट काटते हैं और हमारी सीटें निकल जाती हैं हाथ से।
हम्म।
तो इसलिए हम इस बार ये मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि जो ये दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ हमें बोलती हैं हम वोट काटते हैं या हम किसी प-, दूसरी पार्टी की बी टीम है, तो एक्चुअली जो काम बी टीम का कर रहे हैं वो दूसरी इंडिया अलायंस टाइप कम कर रहे हैं।
मेरा सवाल इसी पर आने वाला था, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि आप बीजेपी की बी टीम है, ये आरोप लग रहे हैं, और ख़ासतौर से पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आपने बीजेपी को की मदद के लिए स्ट्रॉन्ग मुस्लिम कैंडिडेट्स खड़े किए हैं।
अब अगर स्ट्रॉन्ग मुस्लिम कैंडिडेट्स करे खड़े करे हैं, वो इसलिए करे क्योंकि वहाँ पे उस पर्टिकुलर रीजन में उस पर्टिकुलर रिलीजन की कम्युनिटीज़ की पॉपुलेशन है, सिग्निफिकेंट है, और हम ऐसा कैंडिडेट खड़ा कर रहे हैं जो जीत सकता है, जो टक्कर देके जीत सकता है।
हम्म।
अगर हम मुस्लिम कम्युनिटी और दलित कम्युनिटी का कॉम्बिनेशन देखेंगे, they are winnable candidates. उनसे ज़्यादा वो
आपको लग रहा है मुस्लिम आपके साथ है?
मुस्लिम, ऐसा नहीं है कि हम किसी को बोलें कि मुस्लिम हमारे साथ है।
हम्म।
मुस्लिम शायद अपने प्रत्याशी के साथ खड़ा हो, अपने कैंडिडेट्स के साथ खड़ा हो।
हम्म।
हमें मुस्लिम कम्युनिटी को रिस्पेक्ट इतनी देनी चाहिए कि हम उन्हें, उन्हें ये चॉइस तो दें।
अगर चुनाव के बाद ज़रूरत पड़ी तो क्या बीजेपी के साथ जाएंगे?
हमारा एंड ऑब्जेक्टिव यही है कि किसी तरह हम पॉलिटिकल पावर में आ जाएं ताकि हम अपने समाज के लिए काम कर सकें।
हम्म। तो आप इससे इनकार नहीं कर रहे हैं कि कल को किसी के साथ जाना पड़ा तो आप जाएंगे?
हम जाएंगे नहीं, हम इस्तेमाल करना जानते हैं और हम इस्तेमाल करेंगे, किसी का भी इस्तेमाल करेंगे।
हम्म। वो क्या होती है वो परिभाषा इस्तेमाल करने की?
इस्तेमाल करने की परिभाषा ये होती है कि हम अपनी आइडियोलॉजी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, हम अपने प्रिंसिपल से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे और हम उनका इस्तेमाल करेंगे ताकि हम अपने लोगों को सर्व कर सकें।
हम्म। जो परफॉर्मेंस BSP की रही है पिछले कुछ सालों में, जिस तरह से वोट शेयर घटा है, जिस तरह से एक सीट पर आपसे बटकर रह गए, फिर भी अभी आप किसी के साथ नहीं जा रहे हैं और आप कल क्या करेंगे इसके पत्ते नहीं खोल रहे हैं।
जी। हम्म।
क्या बड़ा रिस्क नहीं ले रहे हैं? अकेले जाना रिस्क नहीं है ऐसे वक्त में?
रिस्क नहीं है, एज लॉन्ग एज हमें पता है हमारा वोटर हमारे साथ है, हमारा समर्थक हमारे साथ है, हमारा कार्यकर्ता हमारे साथ है।
हम्म। लेकिन एक बात बताइए, एक ऐसे वक्त में आप इस पॉलिटिकल मंच पर उतरे हैं, आप कह रहे हैं कि आपके कार्यकर्ता आपके साथ खड़े हैं, आपके वोटर आपके साथ खड़े हैं, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि दलित जो हैं उन पर आपकी पार्टी का अब वर्चस्व पूरा नहीं रहा है।
जी। जी। ऐसा कौन कह रहा है? अगर आप ग्राउंड पे रिपोर्ट लेंगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी ऐसा माइनॉरिटी में, मैं खाली दलित नहीं कहूँगा, सब माइनॉरिटीज़ में कोई ऐसी कम्युनिटी नहीं है जिसको नहीं लगता कि दलित सॉरी बहुजन समाज पार्टी उनके लिए नहीं लड़ रही।
हम्म। हम्म। हम्म।
चाहे वो
लेकिन जिस तरह से बीच में भीम आर्मी आई, चंद्रशेखर आज़ाद आए, क्या आप उनको थ्रेट मानते हैं?
जी।
जो एक पार्षद का इलेक्शन लड़के नहीं जीत सकते, अपनी ज़मानत नहीं बचा सकते, वो आप नेशनल पार्टी से कहाँ कंपेयर कर रहे हैं? हाउ वो कैसे थ्रेट हो सकता है? ये जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं, ये अब समय समय पे ना ये छोटे छोटे दल खड़े कर देते हैं, छोटे छोटे फंड कर देते हैं इन लोगों को BSP का वोट काटने के लिए।
मतलब आपको लग रहा है वो चंद्रशेखर आज़ाद भी किसी की बी टीम है?
किसी की बी टीम नहीं, वो सबकी बी टीम है बेचारा, कहाँ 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 जाता है। छोड़िए ना आप हमारे लिए
नहीं, लेकिन आप उनका नाम क्यों नहीं लेते रैलियों से?
क्यों इम्पोर्टेंस देके क्या मिलेगा? हम अपने लोगों की बात कर रहे हैं, हम अपने वोटर्स के मुद्दों की बात कर रहे हैं। उस वक्त ये आई थिंक ऐसी बातें करना is not I think appropriate. तो मुझे लगता है कि जब आप अपने लोगों से बात कर रहे हो तो उनके मुद्दों की बात करी जाए इंस्टेड ऑफ ये छुटबे चीज़ों की।
हम्म
उसके जैसे हज़ारों मिल जाएंगे आजकल समाज में रोड रोड सड़क पे घूमते हुए जो बोलेंगे कि हम जय भीम जय भीम करेंगे और लोगों को भटकाते हैं, तो एक्चुअली उनका मेन ऑब्जेक्टिव ये रहता है कि BSP से किसी तरह दूर कर लो।
हम्म हम्म। तो भाजपा के इलेक्टोरल बॉन्ड पर सवाल उठा रहे हैं आकाश आनंद, और पार्टी के अपने पार्टी के चंदे पर आप क्या कहेंगे? आपने कहा कि इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए धन्ना सेठों ने पैसा दिया है उनको और आपको आपके कार्यकर्ता पैसा देते हैं, लेकिन आपकी पार्टी के चंदे पर भी तो सवाल उठते हैं।
हम्म। जी। तो जो बहुजन समाज पार्टी को बदनाम करने की कोशिश करते हैं ना कि चंदा लेते हैं या वो लेते हैं, उनसे पूछिए कि हमारे यहाँ जो वोटर है, जो हमारा कार्यकर्ता है, वो बारह महीने वो एक किताब लेके घूमता है बेचारा कि किसी तरह उसको जो उसने किताब ली है उसके बेसिस पे पार्टी चलाने के लिए पैसा चंदा मिल जाए। आप जब ऐसे नेता लोग इल्ज़ाम लगाते हैं तो वो पार्टी पर नहीं इल्ज़ाम लगा रहे, वो पार्टी के वर्करों पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उनकी जो मेहनत है वो किसी तरह निगलेक्ट करी जा रही है या वो बेकार है।
इस बार के चुनाव से प्रचार से पहले भी कास्ट सेंसस का मुद्दा बहुत उठा, उस पर क्या कहेंगे आप?
जी। जी। देखिए, कास्ट सेंसस ज़रूरी है। सबको एक्चुअली इंडिया को कौन सी कौन सी सब कम्युनिटीज़ को क्या क्या ज़रूरत है वो उसी में से निकल के आएगी। किसको कितनी रिप्रेजेंटेशन की ज़रूरत है, किसको कि, किसको स्पेशल अटेंशन की ज़रूरत है, वो वहाँ से निकल के आएगा। I think it's a very important issue.
अब एक सवाल ये विपक्ष की तरफ से भी उठ रहा है कि ईडी पॉलिटिकल टूल बनता जा रहा है, आपका इस पर क्या कहना है?
जी। ईडी पॉलिटिकल टूल बनता जा रहा है। अब इसमें अगर ऑपोजिशन कह रहा है ईडी टूल है तो ऑपोजिंग पार्टी भी कभी सत्ता में थी तो उसने भी सेम हरकत करी, तो उसमें कुछ नया तो है नहीं।
हम्म। आकाश आनंद जी, हमसे बात करने के लिए शुक्रिया।